एच डी देवगौड़ा का जीवन परिचय। गौड़ा का जन्म 18 मई सन 1933 ईस्वी को कर्नाटक के हासन जिले के होलेनारासिपुरा तालुक के हरदनहल्ली गांव में हुआ था, जो कि मैसूर के पूर्व साम्राज्य कर्नाटक में का एक वोकालिगा जाति परिवार है, जिसे भारत सरकार द्वारा अन्य पिछड़ा वर्ग के रूप में वर्गीकृत किया गया है। एच डी देवगौड़ा का पूरा नाम हरदनहल्ली डोडेगौड़ा देवगौड़ा है। इनके पिता दोडे गौड़ा एक किसान थे और माता का नाम देवम्मा था। इन्होंने उन्नीस सौ चौवन में चेन्नम्मा से विवाह किया। उनके छह बच्चे एक साथ हैं। रेवना और एच डी डी कुमारस्वामी और दो बेटियां समेत चार पुत्र हैं। 1950 के दशक के अंत में उन्होंने एलवी पॉलिटेक्निक हसन से सिविल इंजीनियरिंग में डिप्लोमा अर्जित किया। अपनी जवानी में गौड़ा ने अपने पिता को खेती के साथ मदद की। उन्होंने उन्नीस सौ तिरपन में राजनीति में प्रवेश करने से पहले कुछ समय के लिए ठेकेदार के रूप में काम किया। उन्होंने सर्वप्रथम उन्नीस सौ तिरपन में कांग्रेस पार्टी की सदस्यता ली। हरदनहल्ली डोडेगौड़ा देवगौड़ा भारत के 11वें प्रधानमंत्री हैं। उनका कार्यकाल सन उन्नीस सौ छियानवे से उन्नीस सौ सत्तानवे तक रहा। इसके पूर्व उन्नीस सौ चौरानवे से उन्नीस सौ छियानवे तक वे कर्नाटक राज्य के मुख्यमंत्री भी रहे। उन्नीस सौ छियानवे के आम चुनावों में पीवी नरसिम्हा राव की अध्यक्षता वाली कांग्रेस पार्टी निर्णायक रूप से हार गई, लेकिन कोई अन्य पार्टी सरकार बनाने के लिए पर्याप्त सीटें नहीं जीत पाई। जब संयुक्त मोर्चा, गैर कांग्रेस और गैर भाजपा क्षेत्रीय पार्टियों का एक समूह, ने कांग्रेस के समर्थन से केंद्र में सरकार बनाने का फैसला किया, तब देवगौड़ा को अप्रत्याशित रूप से सरकार का नेतृत्व करने के लिए चुना गया और वह भारत के 11वें प्रधान मंत्री बने। उन्होंने 1 जून उन्नीस सौ छियानवे को भारत के प्रधानमंत्री के रूप में पदभार ग्रहण किया और 21 अप्रैल उन्नीस सौ सत्तानवे तक जारी रहे। इसके अलावा वह संयुक्त मोर्चा की संचालन समिति के अध्यक्ष थे।